लोगों को हेल्दी और फिट रखने का प्रयास किया जा रहा है।
कितने दिन तक, क्या ये सिर्फ सात दिन तक चलेगा या
मतलब जैसे मन अलग अलग सा रहता है, पढ़ने में नहीं लगता।
तनावपूर्ण रहते थे या फिर हमारे शरीर में अनेक प्रकार के विकार।
आ आ एक दूसरे को पिलाते रहिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जिंदगी में आगे बढ़ते रहिए।
अगर आपके हुनर में है दम तो आपकी प्रतिभा को जन जन तक पहुंचाएंगे हम। गायन, वादन, नृत्य, अभिनय, कविता या अन्य किसी भी विधा में है आपकी रुझान, तो आप भी देश विदेश में बना सकते हैं अपनी एक अलग पहचान। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक जरूर करें, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। हम सबका अपना मंच, सोशल मीडिया मंच, जन जन की आवाज। नमस्कार, मैं हूं दीपक श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं सोशल मीडिया मंच जन जन की आवाज़। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर लाल बहादुर शास्त्री महाविद्यालय परिसर में take Satyam educational and social welfare society Bahraich के द्वारा, अगर हम यूं कहें कि दोनों के संयुक्त तत्वाधान में इस परिसर में योग सिखाया जा रहा है, तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चे इसमें जो सहभागी हैं, जो सहभागिता कर रहे हैं, योग हमारे लिए कितना फायदेमंद है, आइए यहाँ के लोगों से बात करते हैं। सबसे पहले तो हम मिलेंगे जो यहाँ के मुख्य प्रशिक्षक हैं उनसे। नमस्कार।
नमस्कार सर।
ये यहाँ पर जो योग का ये जो क्लासेज आप चला रहे हैं, ये कितने दिन का है?
ये सात दिवसीय योग शिविर है। इसमें योग से जुड़े आसन, प्राणायाम, बंध, मुद्रा और षटकर्म के माध्यम से लोगों को हेल्दी और फिट रखने का प्रयास किया जा रहा है। और इसमें वोकेशनल अभी आपको नई शिक्षा नीति में जो लागू हो गया है, उसमें yoga and fitness course government के द्वारा चलाया जा रहा है, उसकी भी ट्रेनिंग यहाँ साथ साथ प्रोवाइड की जा रही है।
गवर्नमेंट इस पर बहुत ध्यान दे रही है क्योंकि योग हमारे लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम यूँ कहें कि अगर आदमी को स्वस्थ रहना है तो उसके लिए yoga बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये कितने दिन तक, क्या ये सिर्फ सात दिन तक चलेगा या इसको और भी निरंतर आप चालू करने के बाद?
नहीं, ये तो एक शुरुआत है अभी सात दिवसीय योग प्रशिक्षण के माध्यम से। इस कॉलेज में ऑलरेडी yoga एंड फिटनेस का कोर्स चल रहा है और क्लासेस भी लगातार चलती हैं वर्कशॉप के माध्यम से, और इससे जुड़ी प्रतियोगिताएं भी होती रहती हैं और शिविर भी लगते रहते हैं और आगे भी ऐसे लगते रहेंगे ताकि इस पूरे ज़िले को योग से कनेक्ट किया जा सके।
यहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं, बहुत सारी बच्चियाँ हैं, बहुत सारे लड़के हैं, छात्र हैं जो यहाँ के। इन लोगों ने बड़े मनोयोग से, बड़े ध्यान से इस yoga को सीखा है। आइए हम यहाँ के कुछ लोगों से बात करते हैं। आपका नाम क्या है?
लक्ष्मी शुक्ला।
लक्ष्मी जी, आप यहाँ पर रोज आ रही हैं?
जी सर।
आपको यहाँ कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। योग करके हमारे अंदर जैसे हमारे मन को इतनी शांति मिल जाती है, हम लोग इतना एकांत हो जाते हैं, हमारे शरीर की जो फिटनेस होती है मतलब जैसे मन अलग अलग सा रहता है, पढ़ने में नहीं लगता, तो योग करने के बाद में हमारा हर चीज़ में मन लगने लगता है। योग से हमें बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं।
आपका नाम क्या है?
रश्मि नाम है।
आपने यहाँ पर क्या सीखा?
हमने यहाँ पे कई प्रकार के yoga जितने भी सिखाए गए हमने पूरा सीखा और हमने आज चार दिन स्टार्टिंग हुआ जिसमें हमने पूरा योग किया है।
आइए और भी कुछ लोगों से बात करते हैं। आपने यहाँ पर क्या सीखा? क्या नाम है पहले आप बताएँ।
जी भाई मेरा नाम अंकित कुमार है। मैं इसी कॉलेज से बी तृतीय वर्ष का द्वितीय वर्ष का छात्र हूँ और हमने इस जब से मैं आया हूँ शिविर में मैंने बहुत कुछ सीखा है। पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ जो हमारे सर हैं आदरणीय योगाचार्य जी, उन्होंने हमको हमारे पूरे शरीर को एक तरह से कह लीजिए तनाव मुक्त कर दिया है। हम किसी भी प्रकार के जैसे डिप्रेशन में रहते थे या फिर किसी मतलब तनावपूर्ण रहते थे या फिर हमारे शरीर में अनेक प्रकार के विकार उत्पन्न पहले होते थे, जैसे छोटी छोटी समस्या सूक्ष्म समस्याएँ समस्याएँ, पेट दर्द या फिर कह लीजिए पाँव में दर्द, कहीं भी तमाम प्रकार के विकार होते थे, तो सब हमारे दूर हो गए हैं। हमें एक नई ऊर्जा मिली है और कह लीजिए कि क्या नाम है, एक नई दिशा मिल चुकी है, जिससे कि हम आगे अपने जीवन में अपने जीवन को सुचारू रूप से आगे हम बढ़ा सकेंगे।
बहुत महत्वपूर्ण बात इन्होंने कही है कि डिप्रेशन में लोग चले जाते हैं तो अगर yoga करें तो निश्चित रूप से वो डिप्रेशन से बचे रहेंगे। डिप्रेशन के बहुत सारे कारण होते हैं और इससे बचने के लिए तो वास्तव में yoga बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब आप कंसंट्रेट होते हैं, एकाग्रचित होने की बात आप, आपके अंदर वो पैदा हो जाती है तो आप कभी भी डिप्रेशन के शिकार नहीं होते। आइए हम और भी कुछ लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
पल्लवी सिंह।
पल्लवी, आपको कैसा लगा?
मुझे तो बहुत अच्छा लगता है yoga करने से, जैसे गेम खेलने से भी अच्छा लगता है, yoga करने से भी। लेकिन जो yoga है वो हमारे शरीर को ज़्यादा फिटनेस करता है। हम बैठे बैठे कर सकते हैं, घरों में भी कर सकते हैं, लेकिन जो गेम है वो ज़्यादातर आउटडोर गेम ही होते हैं, जो कि हमारे बॉडी को फिट एंड फाइन रखता है। yoga आप जान सकते हैं कि yoga अब बढ़ा है, पहले ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि पहले घरों में ऐसा काम करके ही हम लोग yoga कर लेते थे, बट yoga ऐसा था नहीं। लेकिन इस समय इतना ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गए हैं, बॉडी में इतने ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने लगे हैं, कई सारी बीमारियाँ फैलने भी लगी हैं, डायबिटीज़ हो गए हैं, शुगर हो गए हैं, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं, घुटनों का रोग हो गया, पैरों में दर्द, सब शरीर में थक थकावट हो जाती है। इसलिए हमको yoga मतलब अब चालू किया गया है और इसलिए yoga हमारे बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा फिटनेस है। yoga में सबसे अच्छा हास्य रस है, जो कि हंसने से सारे थकावट और सब कुछ कम हो जाता है।
आइए, चूंकि हमारे सामने योगाचार्य जी हैं तो योगाचार्य जी से मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, अभी जो पल्लवी ने कहा है उसी में अपनी बात को जोड़ते हुए कि यौगिक क्रिया जो होती थी इसके बदौलत बड़े-बड़े ऋषि संत महापुरुष जब वो कुछ कह देते थे तो वो सत्य होता था। मैं आपका ध्यान उस तरफ लेके जाना चाहता हूँ, उसके पीछे कारण है। तो योगाचार्य आप हैं और लोग आंख बंद करके अगर ध्यान करके कोई बात कह देते थे तो वो बिल्कुल सटीक बैठती थी। इसको लेकर के थोड़ी सी आप जानकारी दें।
योग हमारी भारतीय ऋषि मुनि परंपरा है। साधना से हमें वो शक्ति मिल सकती है, मंत्रों से हमें वो शक्ति मिलती है। योग एक महासागर है। योग में हम जितना तन्मयता के साथ उसमें जाएंगे उतना ही हमारे अंदर दिव्यता और भव्यता विराजमान होगी।
yoga ये आज का नहीं है, ये आदि का है, प्राचीन कालीन परंपरा है। और ऋषि मुनि कहीं जंगल झाड़ी में जा करके अपने को कंसंट्रेट करके ईश्वर में ध्यान लगाते थे, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पर जो गवर्नमेंट ने भी yoga को बढ़ावा दिया है, ये भी बड़ी महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि इससे हम स्वस्थ रह सकते हैं, हम किसी काम को बड़े मनोयोग के साथ, बड़े ध्यान के साथ, बड़े अच्छे ढंग से कर सकते हैं। आइए, हमारे बीच में जब भी कोई कार्य होता है, सोशल एक्टिविटीज़ होती है, तो ऐसे में है, हमारे बीच में श्री आरवी सिंह बघेल साहब ये ज़रूर दिखते हैं और इनका बड़ा सहयोग रहता है। तो आइए इन्हीं से मिलते हैं। नमस्ते सर,
नमस्कार
आप यहाँ yoga के बारे में थोड़ा सा जानकारी दें, बच्चे किस तरह से आपके यहाँ सीख रहे हैं और विद्यालय के अंदर इस तरह के जो आयोजन होते हैं उसको लेकर के।
जी। देखिए, शिक्षण संस्थानों में पाठ्य सहगामी विषयों के अंतर्गत भारत सरकार के उपक्रम में प्राथमिकता के साथ योग को सम्मिलित किया गया है। वैसे तो भारत योग के दृष्टि से विश्व गुरु रह चुका है और जैसे जैसे विकासशील देश से हम विकसित देश की परंपरा में अपने को आगे की तरफ ले जा रहे हैं, निश्चित रूप से नवयुवक नवयुवतियों में स्ट्रेसेस हैं, हमारे जीवन की व्यस्तताएं बढ़ गई हैं, दिनचर्या पूरी तरीके से परिवर्तित हो गया है। इस आपाधापी में स्वस्थ जीवन की परिकल्पना एक अनिवार्य विषय है। अगर लोग स्वस्थ होंगे, राष्ट्र स्वस्थ होगा और राष्ट्र का जब निर्माण होगा तो हम एक विकसित देश के रूप में स्थापित होने में सफल होंगे। इस परंपरा को हम पूरी दुनिया में एक साथ योग के माध्यम से लेकर वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। इसमें बहुत से लोग हमारा सहयोग कर रहे हैं। हमारे यहाँ ये पाठ्यक्रम में समाहित है और इस समय आप ये जानते हैं कि विश्व योग दिवस के रूप में ये सात दिनों का एक कैंप आयोजित किया गया है। यद्यपि इस प्रशिक्षण में कुछ ऐसे गूढ़ विषयों को हम दोस्त योग्य गुरुओं के माध्यम से जानने का प्रयास कर रहे हैं जो सामान्य जीवन में हम परिचित नहीं होते। बच्चों को इसमें समय देकर बहुत कुछ हासिल हो रहा है, बच्चे प्रसन्न हैं और निश्चित रूप से अपनी व्यक्तिगत जीवन की उन व्यस्तताओं से बाहर निकल रहे हैं जिसमें वो अवसान से ग्रस्त हो गए थे। उनके अंदर एक भीरुता आ गई थी, उनको ये लगता था शायद उनका अस्वस्थ जीवन उनके जीवन की राहों को आसान बनाने में सफल नहीं हो सकता। अब उन्हें लगता है कि उनके अंदर विश्वास है, स्फूर्ति है, उत्साह है और जीवन के सपनों को पूरा करने की चाह है। धन्यवाद।
मैं यही कहना चाहूँगा कि सभी लोगों को योग करना चाहिए, क्योंकि जब आप yoga करेंगे तो आप स्वस्थ रहेंगे, मस्त रहेंगे और किसी भी कार्य को अच्छे ढंग से कर सकते हैं। तो आप सभी को इन्हीं शब्दों के साथ कैमरामैन शिवपूजन के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अगर आपके हुनर में है दम तो आपकी प्रतिभा को जन जन तक पहुंचाएंगे हम। गायन, वादन, नृत्य, अभिनय, कविता या अन्य किसी भी विधा में है आपकी रुझान, तो आप भी देश विदेश में बना सकते हैं अपनी एक अलग पहचान। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक जरूर करें, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। हम सबका अपना मंच, सोशल मीडिया मंच, जन जन की आवाज।